Hello friends, welcome back. कैसे लगा कल का एनालिसिस, जहां पे मैंने क्लियरली कहा था कि मार्केट जो है वो ओवरसोल्ड हो गया है और यहाँ पे एक बहुत अच्छा चांस है कि आपको रिलीफ रैली मिल सकता है। और आप देखोगे तो सुबह को ही मार्केट जो गैप अप से ओपन हुआ, पूरे दिन मार्केट बुलिश रहा। और हमने क्या किया, आइए देखते हैं सुबह से हमने कौन से कौन से एनालिसिस किए। तो यहाँ पे आप देखोगे ना, सबसे पहला जो है, आ, भले ये हमने दोपहर को हमने बेसिकली क्या किया कि चार ट्रेड्स दिए थे, आ, चार ट्रेड्स का इनफैक्ट एनालिसिस किया था। उसमें से अगर आप देखोगे तो बैंक निफ्टी का जो 42,500 का जो सी था बहुत बहुत फंटास्टिक चला। एंट्री अगर आप देखोगे 411 की थी और टारगेट टू लगभग लगभग टच होते होते फर्स्ट अटेम्प्ट में रुक गया, वापस नीचे आया, फिर जाके टारगेट टू भी हिट किया। तो वेरी वेरी फंटास्टिक एनालिसिस ये एक था। अपार्ट फ्रॉम that अगर आप देखोगे मॉर्निंग को दो और एनालिसिस किए थे जहां पे 42,500 का सीई आप टाइमिंग भी देख सकते हो 9:33 को, और निफ्टी का 18,950 का सीई, दोनों ही बहुत बढ़िया चले। एक फेल भी हुआ जहां पे बैंक निफ्टी का हमने एनालिसिस किया था 42,700 का पी और 9 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस से ही हम हिट हो गए और निकल गए उसमें से। आपने देखा रहेगा जब मार्केट बुलिश रहता है, अगर ऐसे समय पे हम हम पुट लेने जाएंगे तो थोड़ी सी दिक्कत आती है, बट नेवरदलेस हमारा trail stop loss accurately work किया। वैसे भी आप देखोगे तो 20 या 30 पॉइंट का ही स्टॉप लॉस होता है, तो हार्डली 9 पॉइंट के स्टॉप लॉस से हिट होके हम निकल गए। Overall the day was very very fantastic. और अगर आप चाहते हैं कि ऐसा ही एनालिसिस आप हमारे साथ मिलके करें तो सबसे पहले आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल बटन को हिट, डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सएप कम्युनिटी की लिंक है उसे क्लिक करके आप हमारे साथ बेहतरीन तरीके से जुड़ सकते हो, जहां पे हम daily analysis of Nifty, bank Nifty या फिर अगर किसी दिन मीन्स सेंसेक्स का एक्सपायरी हो या बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी की एक्सपायरी हो, वो भी एनालिसिस हम करते हैं। अपार्ट फ्रॉम that यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आज मैं चार स्टॉक्स सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए एनालिसिस करूंगा। ये कोई भी मेरा बाय या सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, हालांकि मैं सेबी रजिस्टर्ड हूँ। इंडियन ग्लाइकॉल अखिलेश जी कह रहे हैं कि आप कैसे टेक्निकल इसका एनालिसिस करते हैं वो बताओ, तो डेफिनेटली मैं करके बताऊंगा। बालाजी अमीन्स, तनला प्लेटफॉर्म और राणा शुगर। आपका अगर कोई स्टॉक आपने लिया है, समझ में नहीं आ रहा है कि इसका एनालिसिस कैसे करना है, आप क्या करोगे, डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सअप कमेंट डिस्क्रिप्शन में कमेंट करोगे इस तरीके से, और डेफिनेटली अगर आपने तीन या चार बार कमेंट किया है मैंने नहीं लिया है तो टीम ध्यान लेती है और हम यहाँ पे एनालिसिस कर लेते हैं। फिर देर किस बात की, आइए चलते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के फंटास्टिक एनालिसिस पे। कल जैसे मैंने कहा था, आपको थोड़ा सा समराइज करूंगा कि कल डिस्कस क्या किया था। आप देखोगे ना, ये कहा था कि यहाँ पे ये एक बाउंसिंग पैड है, ओके, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, जस्ट अ मिनट, यहाँ पे कुछ ना कुछ गड़बड़ चल रहा है, मुझे निकालने दो। यस, ओके, अब यहाँ पे आप देखोगे ना, this is a exactly a bouncing pad, क्योंकि यहाँ पे देखोगे ना मार्केट ने लास्ट टाइम अच्छा खासा सपोर्ट लिया था, तो यहाँ पे बहुत अच्छे बायर्स बैठे हैं। अब मैंने कल क्या कहा था कि मुझे नहीं मालूम कि क्या ये यहाँ से बाउंस होगा, यहाँ से बाउंस होगा, यहाँ से बाउंस होगा, ये मुझे नहीं मालूम, बट ये बाउंस होगा उतना ज़रूर, ओके। और जो आगे और थोड़ा सा एनालिसिस में मैंने क्या कहा था, ये जो है नाइनटीन लगभग लगभग नाइनटीन टू फोर्टी के आसपास, टू फोर्टी से टू एट्टी, अगर ये लेवल के ऊपर मार्केट चला गया ना, ये लेवल के मार्केट ऊपर चला गया तो आपके बार अच्छा बुलिशनेस दिखेगा और ये वापस मार्केट लाइफ टाइम हाई ऊपर चला जाएगा। तो आप कितना भी ये सपोर्ट होने दो, ये स्ट्रांग होने दो, अगर इसको और नीचे जाना है ना तो इसका मतलब क्या है कि नाइनटीन टू फोर्टी से लेके नाइनटीन टू एट्टी के ऊपर ये जो अब ऊपर की रैली आई है, ये ज़्यादा और ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो इतना तो लॉजिक हमें क्लियरली पता चला। अब आ, ये, ये बेसिस पे हम क्या करेंगे कि और थोड़ा सा डीप में जाएंगे कि मंडे को हमारा कुछ अच्छा खासा ट्रेड बन सकता है कि नहीं बन सकता। बाय the way, जो टेक्निकल एनालिसिस के स्टूडेंट है, जो जानना चाहते हैं ये पैटर्न क्या है, ये एक बुलिश कीकर या एक बुल सैश करके पैटर्न बनता है, बहुत पावरफुल पैटर्न है। आप देखोगे मॉर्निंग में ही गैप अप हो गया, ओके, और वो गैप अप पूरे दिन सस्टेन होके पिछले दिन की जो ओपनिंग थी ना उससे ऊपर क्लोज हो गया है। तो it is a very very powerful pattern bull sash. But at the same time आप हैरान हो जाओगे, अगर मार्केट को नीचे जाना है ना तो ये कितना भी पावरफुल होने दो, नाइनटीन टू फोर्टी से लेके नाइनटीन टू एट्टी के ऊपर मार्केट नहीं जाएगा, वापस नीचे जाके ये फिर अपना ये टारगेट आ सकता है। तो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है आगे वाले दिनों में, नाइनटीन टू फोर्टी टू नाइनटीन टू एट्टी के ऊपर बुलिशनेस और फिलहाल के लिए क्या है तो ये हम इसको एक रिलीफ रैली ही कहेंगे, इसको हम रिवर्सल इन ट्रेंड या ऊपर जाने वाला है ऐसा कुछ भी नहीं कहेंगे। ये एक प्योरली रिलीफ रैली है, यानी कि इतने बड़े सेल ऑफ के बाद एक छोटा सा रिलीफ रैली तो बनता है, राइट। तो आप देखोगे हमने क्या किया, ये रिलीफ रैली का पूरा आज एडवांटेज लिया, दो या तीन बार जो सीज लिए एक बहुत अच्छे चले। अब थोड़ा सा देखते हैं आज दिन भर में हमने क्या किया और मंडे को हमें क्या करना चाहिए। ओके, तो सबसे पहले आप देखोगे ना हमने क्या किया, तो ये पॉइंट पे हमने एंट्री ली। ओके, तो ये पूरा का पूरा हमने कैप्चर किया। सेकंड हमने कौन सा किया, तो आप देखोगे ना ये पूरा का पूरा बैंक निफ्टी में कैप्चर किया। ओके, और ये ट्राई कर रहे थे लेने को बट सक्सेसफुल नहीं हुआ। अब मैं निफ्टी दिखा रहा हूँ बट सेम जो मूव बैंक निफ्टी में आई उसके बारे में मैं आपको कहना चाहता हूँ। अब आइए चलते हैं हम मंडे को कैसे मार्केट को ट्रेड करें, फास्ट मैं आपको दिखा देता हूँ। फिलहाल एक तो चीज़ आपको पता चली रहेगी कि ये क्या चल रहा है, तो मंडे को मार्केट हमें रुलाने वाला है। क्यों मैं ऐसे कह रहा हूँ कि मंडे को मार्केट रुलाने वाला है, क्योंकि आप देखोगे ना ये जो है ये एक अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर है। ओके, यहाँ पे आप देखोगे इतने बढ़िया सेलर्स है, इन्होंने जैसे ही गैप डाउन हुआ नॉन स्टॉप मार्केट को नीचे लेके गया। अब ये मार्केट का पाला पड़ा है वही बढ़िया पावरफुल सेलर्स के साथ जो यहाँ पे बैठे हैं। अब प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि मार्केट ये जो सेलर्स है ना इसको पूरी तरीके से तोड़ के ऊपर नहीं जा पा रहा है। तो अब हम मंडे को कैसे ट्रेड करेंगे फटाफट इसके बारे में मैं बता देता हूँ। आप क्या करोगे ऐसे सिचुएशन में, सबसे पहले आप एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करोगे। ओके, ये देखो ये वाला, ओके, और सेकंड जो है वो ये वाला। ओके, अब लॉजिक क्या है कि सबसे पहले अगर आप देखोगे ना आ, यहाँ क्योंकि ऑलरेडी इतना कंसोलिडेशन हो गया है ना, तो भले थोड़ा सा भी मंडे को गैप अप हुआ ना कुछ फ़ायदा नहीं होगा, ये वापस नीचे चला जाएगा। ओके, बट अगर इसका उल्टा हो गया, ओके, कि मंडे को समझो गैप डाउन हो गया, ओके, कौन से लेवल के नीचे, 19011 के नीचे गैप डाउन हो गया, और अगर 15 मिनट्स में भी आपको कुछ ऐसी कैंडल दिखना चालू हो गई ना, तब आप क्या करोगे, आप आराम से 19 120 तक ट्रेड करोगे। इसका मतलब क्या है, थोड़ा सा 19120 पहला टारगेट और दूसरा टारगेट कौन सा रहेगा, 19163। तो फटाफट देखते हैं इसका लॉजिक क्या है। इसका लॉजिक यही है, अगर ऊपर के साइड में ब्रेकडाउन हुआ, गैप अप नहीं मैं कह रहा हूँ, सॉरी ब्रेक, ब्रेकआउट हो गया, मैं गैप अप नहीं कह रहा हूँ। गैप अप का मतलब क्या है, जस्ट गैप हुआ, मार्केट नीचे आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। मैं कह रहा हूँ कि नीचे जाके अगर ऊपर चला गया, ओके, और 19060 के ऊपर क्रॉस हो गया, 19K के यहाँ पे मार्केट को एक अच्छा खासा अब सपोर्ट मिलने के चांसेस है, क्योंकि आज का पूरा दिन मार्केट ने सस्टेन किया है। ओपन इंटरेस्ट भी देखेंगे तो 19K के ऊपर हमेशा आपको मार्केट में बुलिश सोचना है। 19060 ब्रेकआउट किया तो 19120 और 19160 आपको मिल सकता है। 19K के बाद ही आपको बेरिश सोचना है, और कहाँ तक बेरिश सोचना है, आ, मैं कहूँगा 18943 तक, ज़्यादा बेरिश फिलहाल के लिए, क्योंकि अभी अभी बुल बायर्स आए हैं तो ज़्यादा बेरिश अब के लिए सोचना मुश्किल है। तो ये पूरा का पूरा गेम प्लान है। 19K के ऊपर हमेशा सीई के बारे में सोचो, पुल बैक के बाद सीई के बारे में सोचो। 19K at least 15 minutes candle closing 1894 3943 के बारे में सोचो। अब नेक्स्ट क्या है, तो एक बार हम ओपन इंटरेस्ट देखेंगे कि क्या 19K ने कुछ स्ट्रॉन्ग ओपन इंटरेस्ट, यस ये देखो आप, ये जो है पुट 19K फंटास्टिक सपोर्ट है और 19200 एक रेजिस्टेंस है। तो मंडे को हमें यही रेंज में खेलना पड़ेगा। अब फटाफट आइए देखते हैं बैंक निफ्टी का क्या हाल है। स्ट्रेट अवे मैं आपको 15 मिनट्स में लेके जाता हूँ। बैंक निफ्टी जो है थोड़ा सा अलग करने को जा रही है। ओके, बैंक निफ्टी के ऊपर के टारगेट कौन से है, तो स्ट्रेट अवे आप देखोगे ना, ऊपर के टारगेट है 43 के। तो मे बी ऐसा भी हो सकता है कि स्ट्रेट अवे गैप अप हो जाए 43 के में, बट बहुत बढ़िया चांसेस है बुलिशनेस का। और जो सबसे बड़ा रेजिस्टेंस है बैंक निफ्टी का वो कौन सा है, तो वो है 43,280। तो ये दो लेवल्स के लिए आप आराम से बैंक निफ्टी को मंडे के लिए ट्राई कर सकते हो, 43 के, 43,280। नीचे के लेवल्स बैंक निफ्टी के कौन से हैं तो वो भी देख लेते हैं थोड़ा सा। अब मैं कहूँगा स्ट्रेट अवे जब बैंक निफ्टी 42,700 के नीचे चली जाएगी ना, तो 42,600 और 42,400 आ सकता है। तो ये 42,700 के बाद ही आप नीचे का सोचो, उसके ऊपर भले थोड़ा सा पुल बैक आए बट ये एंट्री के लिए अच्छे अपॉर्चुनिटी हो सकती है। 43 पहला टारगेट, 43, 400 सेकेंड लेवल आप देख सकते हो। तो ये पूरा का पूरा हमें मंडे का गेम प्लान पता चला। फिर भी नहीं समझ रहा है तो डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सअप कम्युनिटी की लिंक है उसे क्लिक करके आप हमारे साथ जुड़ सकते हो। डिटेल में हम लोग बताएंगे कि कैसे हम आप ट्रेड कर सकते हो। नेक्स्ट कौन सा है तो हम देखेंगे इंडियन ग्लाइकॉल कि क्या कुछ अच्छा बन सकता है। इंडियन ग्लाइकॉल वीकली में देखूंगा मैं। आ, यस एक है ना, ये देखो, मीन्स जो ये होना था वो हो गया। ओके, अब मोस्टली ऊपर ही जाएगा बट यहाँ पे एटलीस्ट एक ग्रीन कैंडल आने दो, अच्छा खासा 1100 तक जा सकता है। तो इंडियन ग्लाइकॉल थोड़ा सा अब जो कंसोलिडेशन का टाइम ख़त्म हो गया और बुलिशनेस आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट बालाजी अमाइन, उसके बाद में तनला प्लेटफॉर्म, बालाजी अमाइंस थोड़ा ये देखो एक अच्छा खासा सेल ऑफ हो गया है। जस्ट एक बुलिशनेस की ग्रीन कैंडल अगर आ गई अच्छा ऊपर लेके जा सकता है, बट फिलहाल एंट्री के लिए सही नहीं है। बट ऑलमोस्ट आप देखोगे 21 से लेके 23 दो साल कंसोलिडेट कर रहा है इनफैक्ट सभी केमिकल स्टॉक्स, तो इस पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, आने वाले दिनों में अच्छा चल सकता है। तनला का भी सेम है कि एक रिकवरी होने के चांसेस है। अब ये कैसे रिएक्ट करता है वो हमारे पे है, बट ओवरऑल आपको सूटेबल पुल बैक्स पे एंट्री ढूंढने की ज़रूरत है तनला के लिए। ओवरऑल बुलिश ही है और स्टॉक्स आपके व्यू कीप इन व्यू रहना चाहिए। Rana sugar, Rana sugar same, look at the way the consolidation has happened. फिर भी लग रहा है कि कंसोलिडेशन ख़त्म नहीं हुआ है, जब ख़त्म होगा तब 44 तक जा सकता है। फिलहाल के लिए कीप इन वॉच है। तो होप आपको आज का पूरा ये एनालिसिस पसंद आया रहेगा। Thanks a lot, मिलते रहना। आपको क्या सीखना है वो कमेंट करते रहना, डेफिनेटली मैं ट्राई करूँगा जैसे जैसे मैं ठीक हो जाऊँ आपको क्वालिटी कंटेंट बनाने के लिए।